और अब बात करते हैं मौसम की। Madhya Pradesh में चार दिन भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। भोपाल में भी दो घंटे से लगातार बारिश हो रही है। बड़ा तालाब में एक हज़ार छह सौ साठ दशमलव सात शून्य फीट लेवल पहुंच चुका है। कोलार डैम में भी लेवल बढ़ गया है और यहां पर ढाई ढाई फीट पानी बढ़ गया है। तो Madhya Pradesh में जहां तहां तेज बारिश के आसार जताए गए हैं। और अगर राजधानी भोपाल की बात की जाए तो दो घंटे से लगातार यहां बारिश हो रही है। बड़ा तालाब में एक हज़ार छह सौ साठ दशमलव सात शून्य फीट पानी का लेवल पहुंच गया है। और कोलार डैम की बात करें तो कोलार डैम में डेढ़ और केरवा में ढाई फीट पानी बढ़ गया है। तेज बारिश के चलते अब नदी तालाब उफान पर हैं और इसी के साथ साथ Madhya Pradesh के बहुत सारे ऐसे इलाके हैं जहां पर तेज बारिश की आशंका जताई गई है। कई जगहों पर जलभराव की स्थिति भी देखने को मिली। और ये आठ तस्वीरें भोपाल की आपको दिखा रहे हैं जहां तेज बारिश के चलते आलम कुछ इस तरीके का रहा। बाणगंगा इलाके में पानी भर गया। लिंक रोड नंबर एक, लिंक रोड नंबर दो में भी जलभराव की स्थिति है। हालांकि यहां पर मौसम सुहावना बना रहा। अल्पना टॉकीज, भोपाल टॉकीज में भी जलभराव की स्थिति बनी रही। हालांकि लोगों को छुटपुट समस्याओं का सामना जरूर करना पड़ा। जेपी हॉस्पिटल, महावीर चौराहा और सेफिया कॉलेज की तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं जहां जलभराव की स्थिति तो देखने को मिली, लेकिन यहां पर सबसे बड़ी समस्या जल निकासी की रही। जल निकासी न होने की वजह से यहां पर घरों और दुकानों में भी पानी भर गया, जिससे लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। तो ये आठ तस्वीरें राजधानी भोपाल के अलग-अलग हिस्सों की आपको दिखा रहे हैं, जहां कुछ जगहों पर जलभराव की स्थिति बनी रही। हालांकि मौसम सुहावना बना रहने की वजह से गर्मी से लोगों को जरूर राहत मिली है। और ज्यादा जानकारी के साथ हमारे सहयोगी दीपक द्विवेदी लाइव जुड़ चुके हैं, सीधा उनका रुख करते हैं। दीपक, यहां पर रुक रुक कर राजधानी में पानी गिर रहा है, हालांकि मौसम सुहावना जरूर बना हुआ है। शायद दीपक को मेरी आवाज नहीं पहुंच पा रही है। दीपक, मेरी आवाज सुन पा रहे हैं? एक बार फिर से दीपक दीपक से संपर्क करेंगे, लेकिन फिलहाल ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं भोपाल की, जहां पर भोपाल में मौसम सुहावना बना हुआ है और कुछ घंटों से लगातार यहां रुक रुक कर पानी भी बरस रहा है। गर्मी से और उमस से भी लोगों को राहत मिली है। हालांकि Madhya Pradesh के अलग-अलग हिस्सों की बात करें तो बहुत सारे ऐसे इलाके हैं जहां पर गरज चमक के साथ तेज बारिश की संभावना भी जताई गई है और कई नदी तालाब भी उफान पर पहुंच गए हैं और कई गांव ऐसे भी हैं जहां पर पुल के ऊपर से पानी गुजरने की वजह से संपर्क गांव का दूसरे गांव से टूट भी गया है। ऐसे में लोगों का जनजीवन जरूर प्रभावित हुआ है, लेकिन कृषि के लिहाज से अगर देखें तो ये बारिश कृषि के लिहाज से, किसानों के लिहाज से काफी ज्यादा महत्वपूर्ण और अच्छी है। हालांकि भोपाल के जो बड़ा तालाब का है हिस्सा है, वहां पर जल भराव ज्यादा हो गया है, वहां पर जलस्तर ज्यादा बढ़ गया है। इसके अलावा कोलार डैम और केरवा डैम में भी कई फीट ऊंचाई तक पानी पहुंच गया है।
और हमारे सहयोगी दीपक द्विवेदी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, सीधा उनका रुख करते हैं। दीपक, यहाँ तस्वीरें आपके पीछे देख पा रहे हैं, सुहावना मौसम बना हुआ है, कुछ घंटे से रुक रुक कर पानी भी गिर रहा है, बारिश भी हो रही है। अभी क्या स्थिति है? मौसम वैज्ञानिकों की तरफ से कोई आशंका जताई गई है कि तेज बारिश और होगी?
बता दूं कि Madhya Pradesh में लगातार लगभग सभी हिस्सों पर मौसम विभाग की ओर से अलर्ट जारी कर दिया गया और साफ तौर पर यदि हम Madhya Pradesh के अलग अलग हिस्सों की बात करें तो वहां पर बारिश का दौर जारी है। यदि हम Madhya Pradesh के राजधानी भोपाल की बात करते हैं तो यहाँ पर बारिश से अब लोगों को जरूर थोड़ा तरबतर माहौल जरूर हुआ है, पर ठंडक मिली है जिससे उन्हें गर्मी से राहत भी मिलते हुए नजर आई। आप मेरे पीछे का नज़ारा देखेंगे तो आपको पूरा मौसम सुहाना दिखेगा और लोग अब थोड़ी हल्की फुल्की जब बारिश निकली है तो उसके बाद आवागमन तेज हो चुका है लोगों का। तो ये कह सकते हैं कि राजधानी भोपाल में दो दिनों से लगातार बारिश का दौर जारी है और घनघोर घटाएं पूरी तरीके से राजधानी भोपाल को अपने आगोश में लिए हुए हैं।
हम्म
और हम यदि बीते कल की बात करते हैं तो करीब ढाई इंच पानी राजधानी भोपाल में बरसा है और इसके अलावा आज की बात करें तो लगभग दो इंच पानी अभी बरस चुका है। तो यह कह सकते हैं कि अभी बारिश के चलते लोगों को गर्मी से राहत मिली है, उमस से राहत मिली है और लगातार लोग इसका आनंद लेते हुए भी नजर आ रहे हैं। और जो भोपाल के आसपास में झरने, तालाब, ना, नदी नाले, वहां पर लोग अब भ्रमण करने के लिए भी वीकेंड होने के कारण घूमने के लिए पहुंच रहे हैं।
हम्म बिल्कुल दीपक, देखिए भोपाल पहाड़ी इलाका है और आसपास के इलाकों में अक्सर बारिश के समय में छुटपुट झरने जरूर फूट पड़ते हैं और जहां पर पर्यटक बहुत तेजी से जाते हैं। आपके पीछे का नज़ारा भी देख रहे हैं, भोपाल राजधानी बहुत खूबसूरत और हरी भरी हो गई। बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारियों के लिए दीपक। तो यहाँ भोपाल की तस्वीरें आपको दिखा रहे थे जहां पर भोपाल पूरा हरा भरा हो गया।